Hi everyone, this is Anam. Welcome to PhD Jobs and Admission. So आज का हमारा फर्स्ट लेक्चर होगा on research methodology for your upcoming Doctor Ram Manohar Lohia Avadh University, जो कि Ayodhya में सिचुएटेड है for your PhD entrance examination. जैसे कि आपको पता है Dr. Ram Manohar Lohia Avadh University में जिन कैंडिडेट्स को पीएचडी में एडमिशन लेना है तो उनको एंट्रेंस टेस्ट देना होता है। सो, आपके पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में आपका जो पेपर होता है उसमें थर्टी परसेंट जो वेटेज होता है आपका पेपर का वो रिसर्च मेथडोलॉजी पर बेस्ड होता है। सो, इसीलिए आज की इस वीडियो में हम Meaning of Research इस टॉपिक पर कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो मैं आपको बता दूं meaning of research important topic है। इस टॉपिक से एग्जाम में आपको टू टू थ्री क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और उसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं कि आपकी प्रिपरेशंस के लिए हमने रिसर्च मेथडोलॉजी का कंप्लीट कोर्स लॉन्च करा है, जिसकी हेल्प से आप आपके Dr. Ram Manohar Lohia Avadh University के पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्रैक कर सकते हो। तो आपके लिए हम video lectures, notes, mock test और thousand plus practice MCQs PDF लेकर आए हैं, जिसके हेल्प से आप आपके रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट को क्रैक कर पाओगे। सो, याद रखिएगा, कई स्टूडेंट्स का हमें फीडबैक आया है कि हमारे इसी कंटेंट को फॉलो कर कर उन्होंने अपने पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्रैक कर पाया था। सो, हमारे इस कोर्स को परचेस करने के लिए स्क्रीन पर जो आपको नंबर नजर आ रहा है उस पर आपको हमें व्हाट्सअप के थ्रू ही कॉन्टैक्ट करना है, नॉर्मल कॉल्स नंबर पर नहीं लगेगा। और आपके लिए हमने कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक प्रोवाइड कर रखी है जो कि हमारे ऐप की लिंक है। अगर आप उस लिंक से स्टडी मटेरियल को एक्सेस करते हो तो आपको वन क्लिक में ही सारा स्टडी मटेरियल देखने मिल जाता है। So that's it and let's begin with the video. हमने आपकी प्रिपरेशंस के लिए रिसर्च मेथडोलॉजी का कंप्लीट कोर्स लॉन्च करा है, जिसमें हम आपको full syllabus video lectures, notes, ten full syllabus mock test, thousand plus practice MCQs PDF provide करेंगे in both language, Hindi as well as in English. So हमारे इस रिसर्च मेथडोलॉजी के कोर्स को हमने हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर और जो एक्चुअल पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारे क्वेश्चंस, वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने हमारे इस रिसर्च मेथडोलॉजी के कोर्स में और इस रिसर्च मेथडोलॉजी के कंटेंट में कवर करा है। सो वीडियो लेक्चर्स में हमने जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, जो आपके सिलेबस में सारे पॉइंट्स हैं, उनको डिटेल में एक्सप्लेन करा है। उसी के साथ साथ नोट्स, नोट्स में जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको हाईलाइट कर कर बताया है। और मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट से क्या होता है, आपकी प्रैक्टिस होती है और आपको पता चलता है कि आपकी कितनी प्रिपरेशंस हुई है और कितनी और आपको प्रिपरेशन और कितनी और आपको प्रिपरेशन चाहिए। उसी के साथ साथ thousand plus practice MCQs PDF में हमने जो रिसर्च मेथडोलॉजी के एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस आने के चांसेस होते हैं और हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पे वो सारे क्वेश्चंस हमने हमारे इस thousand plus practice MCQs PDF में कवर करे हैं। सो याद रखिएगा, बहुत से स्टूडेंट्स हमें पूछते हैं कि मैम नेट पे तो सारा स्टडी मटेरियल अवेलेबल है तो हम ये मटेरियल क्यों लें। तो मैं आपको बता दूं, नेट पे बहुत सारा स्टडी मटेरियल अवेलेबल है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, हर जगह से जाओगे हर वेबसाइट पर अलग अलग इन्फॉर्मेशन है, लेकिन आपको ये नहीं पता होता है कि क्या इम्पोर्टेंट है, आपको क्या पढ़ना चाहिए, कौन से क्वेश्चंस आने के ज़्यादातर चांसेस होते हैं। सो, हम आपको हमारे इस कोर्स में ये सारा डिटेल में बताएंगे और हमारा जो रिसर्च मेथडोलॉजी का कंटेंट है ये काफ़ी प्रिसाइज है, जिससे कि आप कम से कम स्टडी कर कर आपके बी बी ए यू यूनिवर्सिटी के पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्रैक कर सकते हो। सो, याद रखिएगा, हमारे इस कोर्स को परचेज करने के लिए आपको दिए गए स्क्रीन पे जो नंबर है उस पर हमें व्हाट्सएप के थ्रू ही आपको कांटेक्ट करना है। याद रखिए, नॉर्मल कॉल इस नंबर पर नहीं लगेगा। और आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो जो कि है ग्लोबल ऑनलाइन ऐप। आप इस ऐप को प्ले स्टोर से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो जो कि फ्रीली अवेलेबल है। और इस ऐप को डाउनलोड करने की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है, आप डायरेक्टली वहां से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हो, जिसमें कि आपको वन क्लिक में ही सारा स्टडी मटेरियल देखने मिल जाएगा। So let's begin with the video. So
First question, the best meaning of research is. इस क्वेश्चन में हमें रिसर्च की डेफिनेशन फाइंड आउट करनी है। जैसे कि हम रिसर्च मेथोडोलॉजी पढ़ रहे हैं, सो हमें रिसर्च की डेफिनेशन क्या होती है ये पता होनी चाहिए। ओके, अब हम ऑप्शंस देखते हैं। पहले हम ऑप्शन सी देखेंगे, search for universal truths of life. So इसे हम कहते हैं स्पिरिचुअलिटी। अब स्पिरिचुअलिटी होता क्या है? जैसे ऐसे questions, where we will go after we die, why have we come to the world, हम इस दुनिया में क्यों आए हैं, उसे हम कहते हैं स्पिरिचुअलिटी। अब स्पिरिचुअलिटी रिसर्च नहीं होती है, that's why यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा। देन आपको ऑप्शन बी गिवन है, arriving at generalizations based on observed data. इस स्टेटमेंट को हम कहते हैं डेटा एनालिसिस। तो डेटा एनालिसिस ये आपके रिसर्च प्रोसेस का एक पार्ट होता है। ओके, अब रिसर्च प्रोसेस क्या होता है, जिसमें आप फर्स्ट स्टेप में डेटा को कलेक्ट करते हो, देन उस डेटा को एनालाइज करते हो, ऑब्जर्व करते हो और आपके ऑब्जर्वेशंस पर बेस्ड और आपके एनालिसिस पर बेस्ड आप कुछ कंक्लूजन देते हो। बट यहाँ पर आपको ऑप्शन बी जो गिवन है, this is the part of research process, ये रिसर्च की डेफिनेशन नहीं होगी, दैट्स वाई यहाँ पर आपको ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। देन आपको ऑप्शन ए गिवन है, adoption of scientific method for creation and application of knowledge. तो यहाँ पर साइंटिफिक वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप, आप आपकी जो रिसर्च होती है, आपको रिसर्च में साइंटिफिक मेथड्स यूज करने चाहिए, आपकी रिसर्च साइंटिफिक वे में आपको परफॉर्म करनी चाहिए। देन इसी सेंटेंस का नेक्स्ट पार्ट है creation and application of knowledge. So आप क्या करते हो रिसर्च में, न्यू नॉलेज क्रिएट करते हो, न्यू थ्योरी क्रिएट करते हो और उसी की नॉलेज का यूज करते हो और कोई प्रैक्टिकल लाइफ में उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो। ओके, जैसे फॉर एग्जाम्पल कोविड डिसीज, कोविड डिसीज के अगेन रिसर्चर ने वैक्सीन डेवलप किया। ओके, सो रिसर्चर ने क्या किया, कोविड डिसीज के अगेंस्ट न्यू नॉलेज पहले डेवलप करी होंगी, न्यू नॉलेज दिया होगा, न्यू थ्योरी डेवलप करी होंगी, उसी नॉलेज का यूज कर कर इस वैक्सीन को फॉर्म किया होगा, इस वैक्सीन को बनाया होगा। तो रिसर्चर ने क्या किया, यहाँ पर पहले नॉलेज क्रिएट करा और उसी नॉलेज का यूज कर कर इस प्रैक्टिकल प्रॉब्लम को सॉल्व किया। सो रिसर्च आपकी साइंटिफिक होनी चाहिए और रिसर्च में हम न्यू नॉलेज और उस नॉलेज का यूज कर कर हम कुछ प्रैक्टिकल लाइफ में उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। सो ये आपकी हो जाएंगी द डेफिनेशन ऑफ रिसर्च। अब रिसर्च में आपको तीन वर्ड्स याद रखने हैं from exam point of view. This three words are very important. First point is आपकी रिसर्च साइंटिफिक होनी चाहिए। देन सेकेंड, आपकी जो रिसर्च होती है वो सिस्टमैटिक होनी चाहिए। मीन्स आपको आपकी रिसर्च में कुछ स्टेप्स, कुछ प्रोसेस फॉलो करना होता है, आप रैंडमली कोई भी स्टेप को परफॉर्म नहीं कर सकते हो। तो आपकी रिसर्च सिस्टमैटिक होनी चाहिए। Then third is objective, means आपकी रिसर्च का एम क्या है, आप रिसर्च क्यों करना चाहते हो, गोल क्या है रिसर्च का। ओके, इसलिए आप ऑब्जेक्टिव परफॉर्म, आपकी रिसर्च क्या होनी चाहिए, आपको आपकी रिसर्च का ऑब्जेक्टिव पता होना चाहिए कि एम क्या है। अगर आप जो रिसर्च आप रिसर्च कर रहे हो उस रिसर्च से जो रिजल्ट्स आ रहे हैं वो रिजल्ट्स क्या कोई प्रैक्टिकल लाइफ में हम अप्लाई कर सकते हैं, क्या लोगों के लिए वो बेनिफिशियल है, इसलिए हम रिसर्च हमारी ऑब्जेक्टिव वे में होनी चाहिए। First is scientific and the second word is systematic and third is objective. अगर आपको एग्जाम में ऐसे वर्ड्स में से कोई एक वर्ड दिखता है डेफिनेशन ऑफ रिसर्च में, दैट मीन्स वो आपकी डेफिनेशन हो जाएगी। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A, adoption of scientific method for creation and application of knowledge. Next question, which one of the following statements is not correct. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है अबाउट रिसर्च। ओके, अब हम ऑप्शंस देखते हैं। Option A, any person can do research. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा बिकॉज कोई भी रिसर्च परफॉर्म कर सकता है, चाहे वो डॉक्टर हो, टीचर हो, इंजीनियर हो, स्टूडेंट्स हो, कोई भी रिसर्च को परफॉर्म कर सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक टीचर है, टीचर अपनी क्लास में बच्चों को कुछ कॉन्सेप्ट समझा रही है और बच्चे उस कॉन्सेप्ट को समझ नहीं पा रहे, सो टीचर क्या कर लेगी, अपना टीचिंग मेथड चेंज कर लेगी। Okay, teaching method teacher change कर लेगी जिससे बच्चे उस कॉन्सेप्ट को इजीली अंडरस्टैंड कर पाए। तो टीचर ने यहाँ पर क्या किया, टीचर ने रिसर्च परफॉर्म किया। ओके, सो ये भी एक टाइप का रिसर्च हो गया। So any person can do research, this is correct about research. Then आपको ऑप्शन बी गिवन है, research may be without hypothesis. So इस स्टेटमेंट में आपके लिए एक न्यू वर्ड है हाइपोथेसिस। हाइपोथेसिस होता क्या है? हाइपोथेसिस ये एक टेंटेटिव स्टेटमेंट होता है जो रिसर्चर के अजम्पशंस और गेसेस पर बेस्ड होता है और इसी अजम्पशन और इसी गेसेस को रिसर्चर अपने रिसर्च में टेस्ट करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक ड्रग है और रिसर्चर को ये देखना है कि ये पर्टिकुलर ड्रग इस पर्टिकुलर डिसीज को क्योर कर रहा है या नहीं। तो रिसर्चर का अजम्पशन क्या होगा इस केस में कि हो सकता है शायद ये ड्रग इस डिसीज को क्योर करे। सो रिसर्चर का एक अजम्पशन है, रिसर्चर का मानना है, बस इसी मानने को, इसी अजम्पशंस को रिसर्चर अपने रिसर्च में टेस्ट करते हैं और उसे हम कहते हैं हाइपोथेसिस। अब कोई कोई रिसर्च ऐसी होती है जिसमें हाइपोथेसिस की जरूरत नहीं होती है, जैसे एक्सप्लोरेटरी रिसर्च होती है उसमें हाइपोथेसिस की जरूरत नहीं होती है। अब हम नेक्स्ट आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे एक्सप्लोरेटरी रिसर्च क्या होता है। अब इस क्वेश्चन के लिए हम बस इतना देखेंगे कि ऐसे रिसर्च, रिसर्च जो होती है विदाउट हाइपोथेसिस भी होती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मुझे देखना है, मुझे स्टडी करना है बटरफ्लाइज के बारे में कि बटरफ्लाइज के आईज कैसे होते हैं, उनके कलर्स कैसे होते हैं, उनके विंग्स कैसे होते हैं, उनके मूवमेंट कैसे होते हैं। सो, बस मैं क्या कर रही हूँ, मेरा नॉलेज एक्सपांड कर रही हूँ और मैं कोई एरिया को एक्सप्लोर कर रही हूँ। सो, यहाँ पर मुझे हाइपोथेसिस की तो कोई ज़रूरत नहीं है, मैं बस अपनी नॉलेज को इंक्रीज कर रही हूँ। सो, इस केस में क्या होता है, रिसर्च में कभी कभार हाइपोथेसिस की ज़रूरत नहीं होती है। That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट हो जाएगा। देन ऑप्शन सी आपको गिवन है, research is not always systematic, means research always systematic नहीं होती है, इसका मतलब है। बट हमने देखा था research must always be systematic, research systematic होनी ही चाहिए। अगर आपकी रिसर्च सिस्टमैटिक नहीं होती है तो आपकी रिसर्च इनवैलिड हो जाएगी। सिस्टमैटिक मीन्स what, आपको प्रॉपर स्टेप्स स्ट्रक्चर परफॉर्म करना होता है और आपको रैंडमली कोई भी स्टेप्स आप रिसर्च में परफॉर्म नहीं कर सकते हो। ओके, सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा, this is not correct about research. और हमें क्वेश्चन में भी यही फाइंड करना है which is not correct about research. That's why आपका यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option C. Next question, research is related with. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सा ऑप्शन कनेक्टेड है और लिंक्ड है विद रिसर्च। ओके, अब हम ऑप्शंस देखते हैं। Option A, discovery of new idea. So yes, research में रिसर्चर न्यू आइडिया डिस्कवर कर कर कोई चीजें डेवलप करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कंप्यूटर्स है, computers, laptop, TV, mobile phones. So ये सारे रिसर्चर ने क्या किया, अपने आइडियाज के थ्रू इन सारे चीजों को डेवलप किया। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, research is related with discovery of new idea. Then आपको ऑप्शन बी गिवन है, solution of a problem. Yes, research में रिसर्च हमें हेल्प करता है कोई भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन फाइंड आउट करने में। जैसे हमारे लिए एक बड़ी प्रॉब्लम थी जो कि है आपकी कोविड, कोविड नाइनटीन डिसीज। कोविड नाइनटीन के अगेंस्ट रिसर्चर ने वैक्सीन डेवलप किया। ओके, सो ये एक प्रॉब्लम थी और उस प्रॉब्लम का रिसर्चर ने वैक्सीन डेवलप कर कर उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन फाइंड आउट किया। सो रिसर्च में हम कोई भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन फाइंड आउट करते हैं। दैट्स वाई आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट हो जाएगा।
Then option C आपको गिवन है investigation of a problem. Yes, यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी करेक्ट हो जाएगा because research में हम कोई भी प्रॉब्लम को इन्वेस्टिगेट करते हैं, मीन्स उस प्रॉब्लम को एग्जामिन करते हैं, उस प्रॉब्लम को और डीप में जानते हैं। ओके, सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी करेक्ट हो जाएगा। So here correct option is option D, all the above, because आपका ऑप्शन ए, बी और सी तीनों भी ऑप्शन करेक्ट है। Moving on to the next question, what is the purpose of doing research? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि हम रिसर्च क्यों करते हैं, हमारा एम क्या होता है रिसर्च को परफॉर्म करने का। ओके, सो हम रिसर्च इसीलिए परफॉर्म करते हैं ताकि हम कोई प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर सकें। अब यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, टू आइडेंटिफाइंग द प्रॉब्लम। अब रिसर्च में प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कैसे करते हैं कि एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं। मान लीजिए कोई पर्सन है और वो पर्सन सिक है, वो पर्सन बीमार है, उस पर्सन को कोई डिसीज हुई है। तो ये डिसीज जो हुई इस पर्सन को, ये एक न्यू डिसीज है। सो रिसर्चर क्या करेंगे या फिर डॉक्टर क्या करेंगे, उस डिसीज को पहले आइडेंटिफाई करेंगे कि वो डिसीज है क्या। देन आपको ऑप्शन बी गिवन है to find the solution. Yes, यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट है क्योंकि रिसर्च इसीलिए की जाती है कि कोई प्रॉब्लम को, कोई प्रॉब्लम का सोल्यूशन फाइंड आउट कर सके। जैसे यहाँ पर आपने देखा एक पर्सन था और उस पर्सन को कोई डिसीज हुई है और वो डिसीज न्यू है, तो रिसर्चर उस डिसीज को पहले आइडेंटिफाई करेंगे। अब डिसीज को आइडेंटिफाई करने के बाद उसी डिसीज के अगेंस्ट रिसर्चर ड्रग डेवलप करेंगे और you can say doctors उस डिसीज के अगेंस्ट ड्रग या फिर कुछ ट्रीटमेंट देंगे। सो यहाँ पर रिसर्चर ने और यू कैन से डॉक्टर्स ने क्या किया, इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन फाइंड आउट किया। दैट्स वाई हमारे रिसर्च का एम और पर्पस यही होता है कि कोई प्रॉब्लम का सोल्यूशन फाइंड आउट करे और कोई प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करे। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option C, both A and B are the purpose of doing research. अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, व्हाट इज रिसर्च। इस क्वेश्चन में हमें रिसर्च की डेफिनेशन फाइंड आउट करनी है। सो, अब हम ऑप्शन ए देखते हैं, searching again and again. Searching again and again ये रिसर्च तो होता है, but this is not the proper definition of research. Because अगर मैं ऐसा बोल रही हूँ कि एक बुक है और उस बुक को मैं डेली रीड कर रही हूँ, तो वो रिसर्च तो नहीं कहलाएंगी, क्योंकि मैं बुक को तो डेली रीड करते जा रही हूँ लेकिन मैं कोई new theory, new concept, new ideas develop नहीं कर रही हूँ। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा, ये आपका रिसर्च की डेफिनेशन नहीं होगी। देन ऑप्शन भी आपको गिवन है collection of information. Collection of information ये भी आपकी रिसर्च नहीं होगी, दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। बिकॉज अगर मैं ऐसा कर रही हूँ कि मैं इंटरनेट के थ्रू कुछ इन्फॉर्मेशन ले रही हूँ और उस इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट कर कर रख रही हूँ, तो ये इन, ये रिसर्च हो गई क्या? मैं कोई PDF उठा रही हूँ और उस PDF को अपने पास कलेक्ट करके रख रही हूँ, या फिर कोई इंफॉर्मेशन कोई सोर्सेस से कोई बुक लेकर आ रही हूँ मैं अपने पास रख रही हूँ, कोई इंफॉर्मेशन को अगर मैं कलेक्ट कर रही हूँ तो उसे हम रिसर्च नहीं कहते हैं। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन बी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C, working in a scientific way to search for truth of any problem.
सो यस, यहाँ पर आपका option B correct, C correct हो जाएगा, क्योंकि देख रहे हो जैसे आप इस सेंटेंस में और इस डेफिनेशन में आपको एक वर्ड आ गया है साइंटिफिक। तो मैंने आपसे जैसा फर्स्ट क्वेश्चन में भी कहा था कि scientific word is very important, कि अगर आप आपकी डेफिनेशन में जब भी साइंटिफिक या फिर ऑब्जेक्टिव या फिर सिस्टमैटिक ये वर्ड्स देखते हो तो वो आपकी रिसर्च की डेफिनेशन हो जाएगी। सो, हम रिसर्च को साइंटिफिक वे में परफॉर्म करते हैं, कोई भी प्रॉब्लम को फाइंड करने में, कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्यूशंस फाइंड आउट करने में। सो दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। This is the definition of research, working in a scientific way to search for truth of any problem. Okay, next question, research refers to. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि हम किस ऑप्शंस पर रिसर्च परफॉर्म कर सकते हैं। सो, यहाँ पर आपको ऑप्शन ए गिवन है रूटीन एक्टिविटी। रूटीन एक्टिविटी जो आप डेली परफॉर्म करते हो उसे हम कहते हैं रूटीन एक्टिविटी। जैसे आप डेली कॉलेज जा रहे हो, डेली स्कूल जा रहे हो, आप डेली बाथ ले रहे हो, आप डेली लंच कर रहे हो, आप डेली डिनर कर रहे हो। सो ये रूटीन एक्टिविटी हो गया। रूटीन एक्टिविटी पर आप रिसर्च परफॉर्म नहीं कर सकते हो। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B annual activity. Annual activity means what? आप जो ईयरली करते हो या फिर ईयर में एक बार करते हो उसे हम कहते हैं एनुअल एक्टिविटी। एनुअल एक्टिविटी पर भी आप रिसर्च परफॉर्म नहीं कर सकते। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C occasional activity. Occasional activity means आप जो समटाइम्स करते हो, वो कभी कभार आप समटाइम्स और यू कैन से आप कभी कभार करते हो उसे हम कहते हैं ओकेजनल एक्टिविटी। इस पर भी आप रिसर्च परफॉर्म नहीं कर सकते हो। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option D fact finding activity. Yes, आप यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा बिकॉज फैक्ट फाइंडिंग एक्टिविटी पर आप रिसर्च परफॉर्म कर सकते हो। अब फैक्ट्स क्या होते हैं, जैसे ऐसे टाइप के question, why sky is blue, sky blue क्यों है, why earth is round, earth round क्यों है। तो ये जो फैक्ट फाइंडिंग क्वेश्चन है, फैक्ट फाइंडिंग एक्टिविटीज है, इन पर हम रिसर्च परफॉर्म कर सकते हैं ये देखने के लिए कि सच में अर्थ राउंड है या सच में स्काई ब्लू है। सो ये आपके फैक्ट्स हो गए। सो हम फैक्ट फाइंडिंग एक्टिविटीज पर रिसर्च परफॉर्म कर सकते हैं। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम। How would you define the research process? इस क्वेश्चन में हमें रिसर्च प्रोसेस की डेफिनेशन फाइंड आउट करनी है। सो, अब हम ऑप्शंस देखते हैं। Option A, a method of collecting research data. So statement को हम कहते हैं data collection. So data collection ये आपके रिसर्च प्रोसेस में एक स्टेप होता है जहां पर आप डेटा को कलेक्ट करते हो। सो, ये आपकी रिसर्च प्रोसेस की डेफिनेशन नहीं होगी, this is the part of research process. That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। देन हम ऑप्शन सी देखेंगे, a method of presenting research results. तो रिसर्च रिजल्ट्स आप कब प्रेजेंट करते हो? रिसर्च प्रोसेस के लास्ट स्टेप में। This is the last step of research process और ये भी आपके रिसर्च प्रोसेस का एक पार्ट होती है, ये आपके रिसर्च प्रोसेस की डेफिनेशन नहीं होंगी। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B, the stages और steps the researcher follows in carrying out the research project. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा और this is the definition of research process. तो रिसर्च प्रोसेस की डेफिनेशन ये होती है जिसमें आप कुछ स्टेप्स परफॉर्म करते हो और उन स्टेप्स को परफॉर्म कर कर आप आपके रिसर्च का कुछ रिजल्ट्स फाइंड आउट करते हो और रिसर्च को आगे बढ़ाते हो। So this is the correct definition of research process. अब रिसर्च प्रोसेस के कुछ स्टेप्स ऐसे होते हैं कि फर्स्ट स्टेप में आप प्रॉब्लम को डिफाइन करते हो, देन नेक्स्ट स्टेप में आप डेटा कलेक्ट करते हो, देन उस डेटा को एनालाइज करते हो, एनालाइज करने के बाद उस डेटा पर कंक्लूजन्स निकालते हो और कंक्लूजन से रिजल्ट्स निकालते हो। तो हम रिसर्च प्रोसेस की करेक्ट डेफिनेशन बोलेंगे इन सारे स्टेप्स को, जहाँ पे हम स्टेप्स परफॉर्म कर कर कुछ रिजल्ट फाइंड आउट करते हैं हमारे रिसर्च के, ना कि कोई एक पर्टिकुलर स्टेजेस को हम रिसर्च प्रोसेस कहेंगे। ओके, दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, द स्टेजेस और the steps the researcher follows in carrying out research project. Next, what is a pilot study? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि पायलट स्टडी होती क्या है। सो पायलट स्टडी में पायलट्स एंड एयरप्लेन्स इन्वॉल्व नहीं होते हैं। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन बी और सी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then here option A, a small scale preliminary study. Yes, pilot study वो होती है जो रिसर्चर पहले एक स्मॉल स्केल पर करते हैं, अगर वो स्टडी सक्सेसफुल होती है तो उसे एक लार्ज एरिया पर, एक बड़े एरिया में रिसर्चर लॉन्च करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल गवर्नमेंट ने mid day meal programme launch करा है। So mid day meal programme क्या होता है कि कोई स्मॉल uh, डिस्ट्रिक्ट में गवर्नमेंट कुछ स्कूल्स में बच्चों को uh, खाना प्रोवाइड करते हैं ये देखने के लिए कि बच्चे स्कूल में आ रहे हैं या फिर नहीं, कि उनका एनरोलमेंट बढ़ रहा है नहीं। सो, यहाँ पर गवर्नमेंट ने मिड डे मील प्रोग्राम किया है। सो गवर्नमेंट ने मिड डे मील प्रोग्राम किया तो एक स्मॉल डिस्ट्रिक्ट में ही पहले government mid day meal programme launch करेंगे ये देखने के लिए कि बच्चों का एनरोलमेंट बढ़ रहा है या फिर नहीं। अगर बच्चों का एनरोलमेंट बढ़ रहा है, अगर ये प्रोग्राम सक्सेसफुल होता है, सो गवर्नमेंट क्या करेंगे, इसी प्रोग्राम को हर एक सिटी में लॉन्च करेंगे। सो इसे हम कहते हैं पायलट स्टडी। तो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A, a small scale preliminary study. Okay, next.
Which of the following options are the main task of research? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि रिसर्च के मेन टास्क क्या होते हैं। तो अब हम ऑप्शंस देखते हैं। Option A to learn new things. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा बिकॉज रिसर्च का एम ही होता है कि हम कुछ new theory, new concept, new ideas को डेवलप करें। सो, उसके थ्रू हम कुछ ना कुछ न्यू नॉलेज सीखते रहते हैं। सो, यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Then option B, research gives you the latest information. So यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट हो जाएगा बिकॉज जैसा हम देखते हैं कंप्यूटर्स में न्यू न्यू लैंग्वेजेस आते हैं, मोबाइल्स मोबाइल्स में कुछ प्रोग्राम्स आते हैं, कुछ ऐप्स आते हैं। तो जब भी कोई न्यू न्यू थिंग्स डेवलप होती है तो उसके थ्रू रिसर्च या फिर हम लोग कुछ ना कुछ न्यू इंफॉर्मेशन, लेटेस्ट इंफॉर्मेशन सीखते रहते हैं। So research give us the latest information, ये भी करेक्ट हो जाएगा। Then option C, research helps with solving the problem. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी करेक्ट हो जाएगा बिकॉज रिसर्च में हम कोई प्रॉब्लम को सॉल्व ही करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कोई डिसीज है, कोई पर्टिकुलर डिसीज है, कोई न्यू डिसीज है, उस डिसीज के अगेंस्ट रिसर्चर को ड्रग फॉर्म अप करना रहता है या फिर you can say vaccine form करना रहता है। This is nothing but problem. So research का मेन टास्क यही होता है कि कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करे। तो यहाँ पर आपका तीनों भी ऑप्शंस करेक्ट हो जाएंगे बिकॉज रिसर्च का मेन टास्क होता है कि कुछ ना कुछ न्यू थिंग हम सीखते रहते हैं, कुछ लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हम गेन करते रहते हैं और कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D, all the above. Moving on to the next question, how to जज the depth of any research. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है हम किसी भी रिसर्च की इंपॉर्टेंस, किसी भी रिसर्च की डेप्थ को कैसे जज कर सकते हैं। सो, यहाँ पर आपको ऑप्शन ए गिवन है बाय रिसर्च टाइटल। क्या हम किसी भी रिसर्च की टाइटल से उस रिसर्च को जज कर सकते हैं? नहीं, बिकॉज जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास एक टाइटल है स्टडी ऑन वायरसेस, तो इस टाइटल से क्या मैं उस रिसर्च को जज कर सकती हूँ कि वो रिसर्च अच्छी है या फिर नहीं है? नो, इट्स नॉट पॉसिबल. क्या हम सिर्फ टाइटल को ही देख के किसी भी रिसर्च को जज नहीं कर सकते हैं? देन यहाँ पर आपका ऑप्शन बी गिवन है बाय रिसर्च ड्यूरेशन, मीन्स उस पर्टिकुलर रिसर्च को कितना टाइम लगा है। किसी रिसर्च को कंप्लीट होने में टू वीक्स लगते हैं, किसी रिसर्च को कंप्लीट होने में टू इयर्स लगते हैं, वन ईयर लगता है, सिक्स मंथ लगता है। सो, हम किसी भी रिसर्च की डेप्थ को उसके ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग जज नहीं कर सकते। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। देन हम ऑप्शन डी देखते हैं by total expenditure on research. यहाँ पर आपका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा बिकॉज हम किसी भी रिसर्च के डेप्थ को इसलिए नहीं जज कर सकते कि उसमें कितना पैसा खर्च हो गया है, उसमें कितना मनी स्पेंड है। अगर कोई रिसर्च में ज्यादा मनी स्पेंड है दैट मीन्स वो रिसर्च अच्छी है, ऐसा हम नहीं कह सकते हैं। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C by research objectives, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा बिकॉज हम किसी भी रिसर्च के डेप्थ को जज कर सकते हैं बाय इट्स ऑब्जेक्टिव के उस रिसर्च का गोल क्या है, उस रिसर्च का गोल क्या है, उस रिसर्च का एम क्या है, वो रिसर्च क्यों की गई है, क्या उस रिसर्च के करने के बाद उस रिसर्च के जो रिजल्ट्स आ रहे हैं वो सोसाइटी के लिए बेनिफिशियल है या नहीं। सो इससे हम रिसर्च की डेप्थ को जज कर सकते हैं। दैट्स वाई यहाँ पर आपको ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा by research objectives. So student, this is all about the meaning of research. I hope the definition of or the meaning of research is clear to everyone and thank you for watching this video.